नमस्कार, सुंदर सा लेग वार्मर बनाने में बेहद ही आसान।
तो आइए अब हम शुरू करते हैं आज का वीडियो। बहुत सारी छोटी छोटी बातें हैं जिनको आपको एकदम ध्यान से सुनना है, समझना है, तभी आप ये अच्छा सा बना पाएंगे, क्योंकि बहुत छोटी छोटी बातों से हम अपनी चीज़ को अच्छा बनाते हैं। ये देख रहे हैं, ये दो रंग की जब बुनाई करते हैं हम, तो अगर ये लूज ना हो तो ये एकदम टाइट होके भिच जाएगा और ये ख़राब हो जाएगा। तो इसको लूज रहना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो सबसे ज़रूरी बात यही है। अब उसके बाद आइए अब हम सारे स्टेप्स को एक बार समझ लेते हैं कि हमने कैसे फंदे डाले हैं। तो मैं बाद में भूल ना जाऊं तो मैं पहले एक बार बता देती हूँ। ये सिलाई जो है ये अंदर की तरफ आएगी पैर में, और ये जो डोरी का बंधना है ये बाहर की तरफ जाएगा। तो ये बात तो आप ध्यान रखेंगे। तो आइए अब हम सारे स्टेप्स को समझते हैं। डबल सिलाई पर डबल ऊन से हम डिज़ाइनर फंदे डाल रहे हैं। डिज़ाइनर फंदे क्या होते हैं? पहला फंदा इस तरह से घुसाया, नॉर्मल बुना। दूसरे फंदे के लिए इस ऊन को हम दबा लेते हैं। दूसरे फंदे के लिए अंदर की तरफ से बाहर की तरफ ऊन ले गए, पीछे वाली ऊन के नीचे सिलाई डालकर और वहां से हम फंदा बनाते हैं। दो के जोड़े से ये इस तरह फंदे बन रहे हैं। फिर से एक बार देख लेते हैं। बाहर की तरफ से अंदर की तरफ ले गए, बाहर वाली ऊन के नीचे सिलाई डालकर एक फंदा बनाया, अंदर की तरफ से बाहर लाए, पीछे वाली ऊन के नीचे सिलाई डालकर दूसरा फंदा बनाया। दोहरी ऊन से हम डाल रहे हैं। आप अच्छे से देखकर समझकर इसको डालें, टाइट ना करें, बहुत ज़्यादा टाइट करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से मैं कुछ फंदे डालकर फिर आपसे मिलती हूँ। ये हमने बारह फंदे डाले हैं। उसके बाद हमने गांठ लगाई, फिर एक सिलाई को हम निकाल लेते हैं। अब इसके बाद अब हम उल्टी तरफ हैं तो हम बॉर्डर शुरू कर रहे हैं, दो सीधे दो उल्टे का। पहली सिलाई इस तरह से हम बुनेंगे और उसके बाद हम जाली बनाने वाले हैं जहां पर हमने डोरी डाली है। दस नंबर की सिलाई से बॉर्डर बुन सकते हैं। अगर आपकी ऊन और हाथ के हिसाब से आपको एडजस्ट करना है तो आप नौ नंबर देखिए। अगर आप बहुत टाइट बुनते हैं तो आप नौ नंबर से भी बुन सकते हैं। ये जो ऊन है ये वीनस ऊन है, लच्छी की ऊन होती है, थोड़ी सी मोटी होती है, एकदम पतली सी नहीं होती है। बस इस बात का आपको ध्यान रखना है कि ऊन आपकी बहुत पतली वाली ना हो।
अब हम ये फ्रंट साइड में आ गए। अब हम यहाँ पर जाली बनाएंगे। तो जाली कैसे बनेगी? पहले चार फंदे, ये दो सीधे बुने, दो उल्टे बुने। अब इसके बाद ये ऊन अंदर की तरफ ही है। अगले जो दो फंदे सीधे हैं इनको हम दो का जोड़ा बना रहे हैं। इस तरह से सलाई डाली और दो का जोड़ा बन गया। तो यहाँ पर हमारी जाली आ गई। आगे हमको दो उल्टे बुनकर और ऐसे ही जाली बनानी है। ऊन अंदर की तरफ रखेंगे और अगले दो सीधे फंदों में इकट्ठा जोड़ा बुन देंगे तो ये हमारी जाली बन गई। यहीं पर फंदे बढ़ गए, यहीं पर फंदे घट गए। तो इस तरह से जो हमारे पूरे फंदे हैं 72, बहत्तर फंदे लेकर हम ये बुनाई शुरू करेंगे। तो इस तरह से ये हमने जाली डालने का काम किया। अब हम पलटेंगे और फिर हम अपने बॉर्डर की बुनाई पकड़ लेंगे। जो हमारे जैसे दिख रहे हैं, दो सीधे दो उल्टे का बॉर्डर है। तो ये जो जाली वाला देखिए लपेटा था, ये हमने बुन लिया उल्टा, और ये दो सीधे दो उल्टा बुनते हुए हम अपने आगे का बॉर्डर पूरा करेंगे। ये जाली का काम हो गया है हमारा, और बस अब आगे की बुनाई बॉर्डर की है। आपको जितनी भी बॉर्डर रखना है वो मैंने आपको साइज वगैरह सब बताऊंगी मैं बाद में, तो उतना बॉर्डर रखकर फिर हम आगे का काम करेंगे। तो मैं दो सिलाई और बुनकर फिर आपको मिलती हूँ। तो देखिए ये हमने जाली डाली और मानिए हम बॉर्डर बुनेंगे। ये जैसे हमारा यहाँ जाली पड़ गई है, फिर हमने बॉर्डर बुना। उसके बाद हमने एक सिलाई डार्क कलर से सीधी बुनी है और एक सिलाई उल्टी बुनी है, उसके बाद डिजाइन डाला है। तो मैं भी यहाँ पर एक सिलाई पूरी सीधी बुनती हूँ। बॉर्डर के बाद की एक सिलाई हमको पूरी सीधी बुननी है और उल्टी तरफ से एक सिलाई हम पूरी उल्टी बुन रहे हैं। ये ज़रूरी नहीं है, आप जो भी फेरबदल करना चाहें आप वो कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो अब हमको यहाँ पर जो करना है कि हमको अब सिलाई बदलनी है। बॉर्डर हमने पतली सिलाई से बुना है, तो आगे अब हमको आठ नंबर की सिलाई से इस बुनाई को करना है।
दो रंग की बुनाई वाला सारा हिस्सा हम आठ नंबर से जब ढीला बुनेंगे तभी हम अच्छा बुन पाएंगे।
तो ये मैं अभी सिलाई बदलती हूँ और आप सीधी तरफ से भी बदल सकते हैं, कहीं भी बॉर्डर के बाद सिलाई बदलनी है। तो अब हमने ये आठ नंबर की सिलाई से अपनी उल्टी सिलाई बुनी, तो ये सिलाई भी बदल गई हमारी और हमने एक सीधी और एक उल्टी सिलाई बुन ली है।
अब हम ये दो रंग की बुनाई शुरू करेंगे। बुनाई बहुत आसान है। दूसरे रंग की ऊन लेकर हमको तीन एक तीन एक बुनना है। तीन फंदे हमने लाइट कलर के बुने और उसके बाद एक फंदा हम ये डार्क कलर से बुन रहे हैं। बस इसमें ये ध्यान रखना है कि जब आप ये बुनाई करें तो ऊन को ज़्यादा खींचना नहीं है। तो हमारे जितने भी फंदे हैं उनको हम इस तरह से तीन लाइट कलर के और एक डार्क कलर का बुनते हुए पूरी सिलाई अपनी बुन लेंगे। दोनों तरफ से डिज़ाइन डालना है, बस इस बात का हमें ध्यान रखना है। तो ये देखिए तीन एक हमने बुना, ये तीन एक तीन एक हमने बुना। अगली बार जो हमारा एक था डार्क कलर का ये तीन हो जाएंगे और जो लाइट कलर का है वो एक हो जाएगा। और हम देख रहे हैं कि ये सीढ़ी जैसी जा रही है, तो ये जो वाइट है इससे हम पहचान करते हैं कि ये हमारा इधर की तरफ जाना है। राइट साइड में हमने पहचान कर ली कि ये जो रंग है ये हमारा बुना जाएगा और इसके बाद दो ये जो लाइट कलर के हैं ये डार्क कलर बुने जाएंगे, मतलब ये डार्क रहेगा और ये दोनों डार्क रहेंगे। तो सीधी तरफ से हमने पहचान कर ली है और अब हम अपना उल्टी तरफ बुनेंगे इसको। ये वाला डार्क हुआ, ये डार्क हुआ, ये डार्क हुआ। तीन एक तीन एक इधर से भी है हमारा, लेकिन अब रंग बदल गया है, बस ये बात है। डार्क कलर के तीन हैं हमारे और लाइट कलर का एक है। इस तरह से ये तीन एक तीन एक करते हुए हम उल्टी सिलाई बुन रहे हैं। मैं एक बार आपको सीधी तरफ से और दिखा देती हूँ, आपको समझ आ जाए जिससे। ये हमने तीन बुना और ये अकेला हमारा एक लाइट कलर का है। अब देखिए ये सीढ़ी चल दी है ना, तो इस तरह से अब इधर हमको क्या करना है, ये हमारा लाइट कलर का है और ये दोनों लाइट कलर के हैं, तो ये तीन लाइट हो गए। ये अकेला एक डार्क है तो ये भी लाइट है। साइड्स में हमको दोनों तरफ एडजस्टमेंट करना है, बीच में हमको तीन एक तीन एक ही चलना है। तो हमने यहाँ से पहचान करी है कि ये तीन हमारे सफ़ेद हैं, लाइट कलर के हैं, तो इसको हमने बुना लाइट, इसको हमने बुना डार्क और फिर ये जो तीन हैं इनको हमने लाइट बुन लिया। जब तीन एक बार हो गए हैं तो अब इसके बाद हमारा तीन एक तीन एक चल देता है। तीन लाइट एक डार्क, तीन लाइट और एक डार्क।
बस इस तरह से ये वाली जो बुनाई है, अब ये साइड में हमारे दो फंदे बचे हैं तो हमको दो को ही लाइट बुनना है, एडजस्टमेंट है। तो इस तरह से ये बुनाई हमारी बुनी जाएगी। अब हम पीछे से आएंगे तो हमने यहाँ पहचान कर ली है कि ये जो डार्क कलर है इसके आगे के दो डार्क बुने जाएंगे, इस डार्क के आगे के दो डार्क बुने जाएंगे। तो बस इस तरह से पहचान करते हुए हम बुनाई करते हैं। ये जब तीन डार्क हैं, ये लाइट है, ये डार्क है, तो फ्रंट साइड से आप पहचान कर लीजिए, बहुत ही आसानी से हो जाता है। तो पहला फंदा हमने डार्क बुना
और दोहराते हुए हम अपने डिज़ाइन को बुन लेंगे। अब हमें जितना भी बुनना है उसको बुनने के बाद हमें आगे क्या करना है ये अब हम समझते हैं। फिर हमको एक सलाई पूरी सीधी बुननी है डार्क कलर से और एक सलाई पूरी उल्टी बुननी है। उसमें कुछ विशेष नहीं है, आपकी इच्छा ना हो तो आप डायरेक्ट दूसरे रंग का डिज़ाइन डाल सकते हैं। दो सलाई बुनने से थोड़ा सा दोनों डिज़ाइन में एक बीच में गैप आ जाता है जो अच्छा लग रहा है। यहाँ आप देख रहे हैं।
ये जो हमारा अगला वाला डिज़ाइन है ये भी तीन एक तीन एक है, लेकिन इसमें ये टू रो रिपीट पैटर्न है, इसको बार बार बदलना नहीं है जैसे यहाँ पर बदलना है। इसमें बस फ्रंट साइड से जो तीन है, बैक साइड से वो एक है और दूसरा वाला तीन है, एक के ऊपर एक, ये सीधी पूरी लाइन की बुनाई है। तो हमने यहाँ तीन लाइट कलर बुने, एक दो तीन, और एक हमने डार्क बुना। पूरी सिलाई इसी तरह से बुनी जाएगी, तीन लाइट, एक दो तीन और एक डार्क कलर का। फंदे जितने भी होते हैं उनको एडजस्ट करने तो आ ही जाता है, साइड्स में एडजस्ट कर लीजिए। अब ये तीन एक तीन एक हमने बुन लिया। अब हम पीछे आएंगे। अब जब हम पीछे से, ये हमने सीधी तरफ से तीन एक तीन एक बुना, अब उल्टी तरफ हमको क्या करना है वो समझिए। ये जो है हमारा अकेला, इसका इधर और इधर, एक राइट एक लेफ्ट, ये तीनों डार्क हो जाएंगे। जब ये तीनों डार्क हो जाएंगे तो ये अकेला एक लाइट रह जाएगा बस। तो मेन बात है, अब हम उल्टे चलते हैं, ये तीन हमारे डार्क हो जाएंगे, ये लाइट रहेगा, तो ये दो हमारे डार्क हैं। ये हो गया हमारा साइड का एडजस्टमेंट का तरीका। साइड के दो हमने डार्क बुने, तीन का जो बीच वाला एक फंदा है उस अकेले को हमें लाइट बुनना है। ये एक हो गया हमारा, और आगे फिर वही तीन एक तीन एक, ये तीन हमारे डार्क और एक हमारा लाइट, तीन हमारे डार्क, और एक हमारा लाइट और आखिरी एक फंदा हम इसको डार्क बुनेंगे। इन्हीं दो सलाइयों को हमें दोहराना है। अब ये हमारे तीन लाइट है, एक डार्क है, तीन लाइट है, एक डार्क है, तो ये तो आपको समझ में आ गया। ये वाला डिज़ाइन थोड़ा सा आसान है। ये हमने तीन लाइट बुने और अकेले को एक को डार्क, तीन एक तीन एक। ये हमारी हो गई सीधी सिलाई। उल्टी सिलाई में एक बार और थोड़ा सा बुनकर फिर मैं आपको मिलती हूँ। उल्टी तरफ हमको फिर वैसे ही करना है। दो हमने डार्क बुने, तीन का जो बीच वाला है इसको अकेला हमने लाइट बुना और बस फिर हमारा तीन एक तीन एक शुरू है। तीन डार्क, एक लाइट, तीन डार्क, एक लाइट और लास्ट वाला डार्क। बस इन्हीं दो सलाइयों को हमें दोहराते हुए ये वाला डिज़ाइन बनाना है। अब देखिए ये हमने बना लिया डिज़ाइन। उसके बाद फिर से हमने एक सीधी सलाई बुनी और एक हमने उल्टी सलाई डार्क कलर से बुनी। यहाँ पर हम चार फंदे घटाएंगे, बीच बीच में, मानो यहाँ दूरी दूरी पर चार फंदे घटाए। फिर इसी डिज़ाइन को हमने दोहराया है और उसके बाद फिर से आप एक सलाई सीधी और एक सलाई उल्टी बुनेंगे। इसी बीच में आप आठ फंदे फिर घटा लेंगे। तो जो हम यहाँ से शुरू हुए थे बहत्तर बहत्तर फंदे लेकर, तो जो हमने बहत्तर फंदे लेकर बुनाई शुरू करी थी वो यहाँ पर आकर अड़सठ हो गए और यहाँ पर आकर वो साठ हो गए। साठ के बाद हम ये दो सीधे दो उल्टे का बॉर्डर बुनेंगे, लेकिन यहाँ पर हमको सलाई बदलनी है। ये बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि कहाँ पर सलाई बदलनी है। यहाँ पर हम आठ नंबर से बुन रहे थे यहाँ तक। उसके बाद हम जो यहाँ पर लगाएंगे सलाई उसी को हम यहाँ पर लगाकर साठ साठ फंदों से ये बॉर्डर हम पूरा बुनेंगे। तो देखिए अभी तक हमने ये फंदे डालना, बॉर्डर डिज़ाइन ये सब हमने समझ लिया। अभी हम ये फ्रिल का हमारा और बाकी है, इसको अभी हम देखेंगे।
आगे चलने से पहले एक बार फिर से सलाई और फंदों की बातों को थोड़ा और समझते हैं।
ये देखिए ऊपर हमने बहत्तर बहत्तर फंदे डाले थे, डिज़ाइनर फंदे। फिर हमने जाली बना दी, डोरी उसमें पड़ गई है। ये दोहरी ऊन से, डबल ऊन से डोरी बनाई है और आप इस तरह से मोती लगा सकते हैं या कोई छोटा सा फूल बना सकते हैं। अच्छा, इसको ना देखिए सिलाई हुई है यहाँ और डोरी का फूल बनेगा बाहर की तरफ, सिलाई चली जाएगी अंदर की तरफ, ठीक है। तो ये बात हमको समझ में आ गई। अब यहाँ पर सिलाई आप अपने हिसाब से एडजस्ट करेंगे, नौ नंबर या दस नंबर सिलाई आपके बुनने का तरीका और उनके हिसाब से एडजस्ट होगी। ऊपर का हिस्सा है पैर का, पैर में घुस जाए इस बात का ध्यान रखना है। अब उसके बाद यहाँ पर हम सलाई बदलेंगे। यहाँ पर हमको आठ नंबर की सलाई हमने ली है, क्योंकि ये दो रंग का ये जब बुनाई करते हैं तो ये टाइट हो जाता है, बहुत टाइट हो जाता है। तो ये ख्याल रखना है कि ये लूज रहे। बहत्तर फंदे बुनते हुए हम यहाँ तक आए। यहाँ पर आकर हमने चार फंदे घटा दिए। नीचे पैर थोड़ा छोटा होगा तो फोर स्टिचेस को हमने रिड्यूस कर दिया, तो सिक्सटी एट, अड़सठ फंदे रह गए। फिर हमने ये बुना, तो मैं आपको इंच में भी अभी बताऊंगी कि ये कितने कितने इंच है। फिर हमने ये बुना और यहाँ पर आकर हमने आठ, एट स्टिचेस को फिर से घटा दिया, तो यहाँ पर ये हमारे सिक्सटी, साठ फंदे रह गए हैं खाली। अब उसके बाद ये जो फ्रिल बनी है इसमें हमने इन साठ फंदों को दुगना करा, तो एक सौ बीस ये फंदे हो गए हैं। और ये बुनाई कौन सी है वो मैं अभी आपको दिखाऊंगी। अब यहाँ तक हमारी आठ नंबर की सिलाई थी इतने पीस में। यहाँ पर हम फिर वही दस नंबर की सिलाई लेंगे अपनी, या तो नौ नंबर की, बस इससे अलग नहीं लेना है। और नीचे का जो हिस्सा है इसको हम नौ या दस किसी पर भी बुन सकते हैं। ये देखिए इस तरह से ढीला ही रहे तभी खुलकर अच्छा लगेगा। अब मैं आपको इसके जरा साइज बता देती हूँ। तो देखिए इसको जब हम नाप रहे हैं तो ये यहाँ बॉर्डर तक लगभग पंद्रह इंच आ रहा है, फ्रिल अलग से। ये जो फ्रिल है ज़्यादा बड़ी करने से वो पीछे पैर में छुएगी, एक सवा इंच ये फ्रिल है बस, इसको आप एक इंच ही मान सकते हैं। अब ये बात है कि इसमें जो ऊपर का बॉर्डर है ये लगभग चार इंच है और उसके बाद ये बीच का जो हिस्सा है ये लगभग साढ़े आठ इंच है और नीचे का जो बॉर्डर है ये लगभग तीन इंच है। कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, आप इसमें फेरबदल कर सकते हैं। ठीक, तो अब हमने सिलाई की फंदों की सारी बात समझ ली। तो आइए अब हम यहाँ चलते हैं कि इस बॉर्डर को बनाने के बाद फिर हम ये फ्रिल कैसे बनाएंगे। ये देखिए, ये देखिए सिक्सटी, साठ फंदों से हमने दो सीधे दो उल्टे बुन रखे हैं और अब हम उल्टी तरफ हैं, बैक साइड हैं। मैं बहुत छोटी-छोटी बातें भी आपको बता देती हूँ जिससे कि कोई बिगनर हैं तो उनको समझ आ जाए, परेशान ना हो। अब देखिए ये हम उल्टी सिलाई, मैंने ये अभी दस नंबर की सिलाई ली है, आप ग्यारह की भी ले सकते हैं। सिर्फ ये एक सिलाई मैं पतली सिलाई से बुनती हूँ तो सुविधा रहती है। यहाँ पर हम उल्टी तरफ फंदे बढ़ाएंगे, हर फंदे में से दो कर रहे हैं। ये एक हमने आगे से उल्टा बुना और एक हमने पीछे की तरफ से इस तरह से डाल के उल्टा बुना, तो ये हमारे सारे फंदे डबल हो जाएंगे। साठ के हमारे एक सौ बीस फंदे हो जाएंगे।
तो आशा है ये बात आपको समझ में आ रही है कि ये मैं फंदे बढ़ा रही हूँ। एक बार मैंने इसमें आगे से डाला और दूसरी बार मैंने इस तरह से पीछे से डाला और एक ही फंदे में दो बार बुना, तो ये हमारे फंदे बढ़ गए। तो इस तरह से इन सारे फंदों को डबल करके 120 हो जाएंगे। इस तरह से ये फंदे बढ़ाकर फिर मैं आपको मिलती हूँ। ये फंदे बढ़ाते हुए हमने अपनी ये सिलाई पूरी कर ली, सारे फंदे हमने डबल हो गए हमारे। मेरा बुनने का स्टाइल थोड़ा टाइट है तो मैं अब आगे का 9 नंबर से बुनने वाली हूँ। ये देखिए, अब हम सीधी तरफ हैं, फ्रंट साइड हैं, और हम एक सीधा और एक उल्टा फंदा बुनेंगे। बस इस तरह से हमको सीधी तरफ एक सीधा एक उल्टा बुनना है और उल्टी सिलाई हमको पूरी उल्टी बुननी है। ये हम सीधा उल्टा बुनते हुए पहली सिलाई हमने पूरी करी और ये मेरी 10 नंबर की सिलाई है, इसको मैंने हटा दिया और अपनी दूसरी भी 9 नंबर की सिलाई ले ली। अब उल्टी सिलाई जो है ये पूरी उल्टी बुनी जाएगी, तो बहुत आसान है। एक सिलाई उल्टी वाली पूरी Simple उल्टी बुननी है और फ्रंट साइड सीधी तरफ से एक सीधा उल्टा बुनना है, एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा। तो ऐसा लगभग 1 इंच बुनकर फिर मैं आपको मिलती हूँ। लगभग 8 सिलाइयाँ हमने बुनी हैं, तो आप 8-10 सिलाई बुनने के बाद सीधी तरफ हैं हम और अब हम फंदों को बंद कर रहे हैं। आप देख लीजिए किस तरह से ये फंदे बंद हो रहे हैं, Simple नॉर्मल तरीके से। अगर कोई बिगनर है, बुनाई अभी सीख रहे हैं, तो इसलिए मैं ये फंदे बंद करके दिखा रही हूँ। आशा है आज का video आपको अच्छा लगा होगा और आप अंत तक video देख रहे हैं, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
कितना बढ़िया दिख रहा है। बस ऐसे ही हम बंद करेंगे, टाइट नहीं बंद करना है, हमको नॉर्मल ही बंद करना है।
अब आ गए हम लास्ट में, आखिरी फंदे को हमने इस तरह से बंद किया और अब हम इतनी ऊन काटेंगे जिससे हमारे सिलने का काम हो जाए। तो ये एक सुविधा रहती है, तो मैं थोड़ी सी ज़्यादा ऊन काटती हूँ। और ये लास्ट वाला जो हमारा स्टिच है इसके अंदर से ये ऊन निकालकर हमने लॉक लगाया। और अब हम जो सिलने का काम करेंगे उसको हम फ्रंट साइड से करेंगे। सिलने का काम हम फ्रंट साइड से करेंगे। देखिए बहुत अच्छी सिलाई हो जाती है, आप थोड़ा सा बस ध्यान लगाएंगे एक बार तो आप कर पाएंगे। ये तो मैंने शुरुआत करी। अब जो ये यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं ना, दोनों तरफ से एक एक ले लीजिए।
इधर से उठा लीजिए, इसको सिल लीजिए, फिर इधर से उठा लीजिए ऊपर वाली, ये जो लूप जैसे होते हैं, बस इस तरह से सफाई से ऊपर की सिलाई करिए। और फिर आपको कम लग रहा है तो अंदर की तरफ से मजबूती देने के लिए एक बार और सिल सकते हैं। सिलने के समय एक सावधानी और आपको जो बरतनी है कि ये डिजाइन से डिजाइन मैच करा के और यहाँ पर कुछ सिलाई अटका दें, जिससे कि जब आप सिलते हुए आए तो ये आगे पीछे खिसक ना जाए। ये सब डिजाइन से डिजाइन मिलकर सिलाई हमको करनी है। सुई की मदद से जो हमारे ऊन होती हैं, कहीं हमने गांठ लगाई है या जैसे हमारी ये सब ऊन है, इनको सफाई से दूर तक छिपा दें। आशा है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर, तब तक देखते रहिए sarada knitting।
लाइक का बटन दबाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।